उनसे बापूजी के केस के बारे में पैसे मांगे गए थे।
के नाम पे कोई कुछ भी करवा लेता है, इमोशनल कार्ड खेल लेते हैं। यहाँ आगे गुरुदेव तो बोर्ड लगवाते आश्रमों में कि कोई भी चंदा नहीं देगा, हम्म, किसी भी नाम पर चंदा नहीं देगा, केस के नाम पे कोई पैसा नहीं देगा, और जो कोई पैसे मांगे तो उसको जूता सुंघाओ। ये साफ साफ गुरुदेव का स्वास्थ्य बहुत लड़खड़ाया हुआ, उसका फायदा हर कोई जो भी ठग लोग हैं वो ठगते रहते हैं, मौका मिल जाता है उनको।
साधक हैं, उनसे बापूजी के केस के बारे में पैसे मांगे गए थे और बाद में पता चला कि वो साधक ही नहीं है, तो ऐसे महाठगों से कैसे बचा जाए?
सही बात है, ये अभी तो ये पूरी भरमार चल पड़ी है। बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने। जब से बापूजी गए हैं तो बापूजी के केस के नाम पे, स्वास्थ्य के नाम पे, हेल्थ के नाम पे कई सारे लोगों ने अलग-अलग ग्रुप बना करके और पैसे मांगने शुरू कर दिए। तो ऐसे लोगों से बिल्कुल सावधान रहना चाहिए। किसी ने कोई बोलते कोई पार्टी बना लिए, कोई पार्टी के नाम पे पैसे ले रहे हैं, कोई हेल्थ के नाम पे पैसे ले रहे हैं, कोई केस के नाम पे पैसे ले रहे हैं। गुरुदेव समय समय पर आगाह करते आए हैं, साफ सावधान किया गुरुजी ने कि जो भी मेरे नाम से पैसे मांगे, केस के नाम पे पैसे मांगे, गुरुदेव तो बोर्ड लगवाते आश्रमों में कि कोई भी चंदा नहीं देगा, हम्म, किसी भी नाम पर चंदा नहीं देगा, केस के नाम पे कोई पैसा नहीं देगा, और जो कोई पैसे मांगे तो उसको जूता सुंघाओ। ये साफ साफ गुरुदेव के वचन हैं। फिर भी अगर कोई साधक अगर फिर भी फंस रहा है, उनकी बातों में आ रहा है, तो ये तो उसको अपने अपने विवेक का इस्तेमाल करना चाहिए कि गुरुदेव साक्षात हमारे गुरुदेव ने आगाह कर दिया है, सावधान कर दिया है कि ऐसे ठगों से दूर रहिए, ऐसे ठगों के बहकावे में ना आइए। जो चंदा मांगे, जो पैसे मांगे, उसको जूता सुंघाओ, तो आपको जूता सुंघाना चाहिए। तो उनको आप समझ दीजिए। और ऐसे अगर किसी ने ठगी करी या धोखे से, तो उसके खिलाफ कंप्लेन कीजिए, उसके खिलाफ एक्शन लीजिए। किस तरीके से ठगी करके उसने चार सौ बीस करके फोर ट्वेंटी का केस लगा करके पैसा अपना वापस लो। तो आगे से सावधान को साध, साधकों को सावधान रहना चाहिए। साफ साफ गुरुदेव के वचन है कि, कि केस के नाम पे या किसी भी चीज़ के नाम पर कोई भी साधक किसी से पैसे मांगता है तो उसको जूता सुंघाओ, किसी भी कहीं का भी हो। कई ऐसे घूम रहे हैं, कोई विदेशों से भी आ, पैसे एनआरआई लोगों से भी कलेक्शन ले लेते हैं, कभी दस लाख, कभी बीस लाख, कभी पंद्रह लाख। भोले वाले लोग गुरुजी के नाम, गुरुजी के नाम पे कोई कुछ भी करवा लेता है, इमोशनल कार्ड खेल लेते हैं कि हम, क्योंकि सबको पता है कि इतना समय लग रहा है, विलंब हो रहा है, गुरुदेव का स्वास्थ्य बहुत लड़खड़ाया हुआ, उसका फ़ायदा हर कोई जो भी ठग लोग हैं वो ठगते रहते हैं, मौका मिल जाता है उनको। तो ऐसे लोगों से आप सावधान रहिए, आप भी सावधान रहें, औरों को भी सावधान करें। हरिओम।
हाँ जी।
हरिओम। इसके पहले दीदी ने सवाल पूछा था कि जो बापूजी के नाम पे केस के नाम पे या कुछ स्वास्थ्य के नाम पे पैसे इकट्ठा करे, उनसे ठगों से कैसे बचाया जाए? और जिस तो मेरा सवाल यह है कि जिस गांव में एक भी साधक नहीं और ऐसे गांव में जो ढक जाते हैं, क्या बापूजी के केस के लिए पैसे चाहिए, क्या स्वास्थ्य के लिए कुछ उपाय करने उसके लिए चाहिए, वकील करने के लिए, तो उससे कैसे निपटाया जाए?
निपटाया जाए। साफ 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 गुरुदेव बोल दिए हैं कि जो भी आपसे पैसा मांगे केस के नाम पे, स्वास्थ्य के नाम पे या किसी भी चीज़ के लिए, उसको जूता सुंघाओ। ठीक है?
हाँ।
उसकी सूचना आप मुख्यालय को तो साफ बोलो उसको कि भाई हमको आप बात कराओ आश्रम से।
हाँ। मगर उस गांव में एक भी साधक नहीं है, पूरा गांव नॉन साधक है और उस गांव में वो जाकर वो फैला रहे और मीडिया पर वो गांव विश्वास करते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, तो ये आपको अहमदाबाद मुख्यालय पे सूचित करना चाहिए कि कौन व्यक्ति है, उसका नाम बताना चाहिए, उसका वीडियो बनाना चाहिए, उसका फोटो बनाना चाहिए। जब पैसे मांगने आए तो उसको बोलो कि हम तेरा वीडियो बना रहे हैं, बता तू किस लिए पैसा चाहिए तेरे को, तेरे को किसने भेजा है पैसे के लिए।
हाँ। जब वो आए थे तब हमें पता नहीं था और तो उसके आठ दिन बाद जब वो मजदूर हमारे खेत में आया था मजदूर तब उसने बताया था।
अब पता चल गया ना? ठीक है, अब आप आगे से सावधान रहिए, औरों को भी सावधान करिए।
हाँ। हाँ।
ठीक है?
हाँ।
हाँ।